Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं GEOMORPHOLOGY का एक नया चैप्टर VULCANICITY। ठीक है, ये भी हमारा किस चीज़ की वजह से होता है, कौन से फोर्स की वजह से, इंडोजेनेटिक फोर्स की वजह से। और एक और जो हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था वो क्या था, वो था हमारा अर्थक्वेक। ठीक है, अर्थक्वेक भी किसकी वजह से हो रहा था, इंडोजेनेटिक फोर्स की वजह से। ओके, तो याद रखना है हमें, दोनों ही इंडोजेनेटिक फोर्स की वजह से होते हैं और वो इंडोजेनेटिक फोर्स सडनली होता है। ठीक है, सडनली लगता है जिसकी वजह से अर्थक्वेक आते हैं या फिर VULCANICITY जो ज्वालामुखी फटती है वो वाली हमारा वो वाला प्रोसेस होता है। ठीक है, तो VULCANICITY का एक पार्ट हम इसमें कवर करने वाले हैं इस वीडियो में, एंड सेकंड पार्ट में हमारा पूरा का पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा। ओके, पहले हमने जो भी चैप्टर्स पढ़े हैं GEOMORPHOLOGY के, उसका लिंक, उसका प्लेलिस्ट गिवन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाकर के चेक कर सकते हो। एंड नोट्स चाहिए तो उसके लिए भी इंस्टाग्राम का लिंक दिया हुआ है। ठीक है, सब लोग बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं कि इंस्टाग्राम पे नोट्स है किधर, इधर उधर हो जाता है, मिलता नहीं है। तो जो भी हाईलाइट सेक्शन जो है हमारा इंस्टाग्राम पे जो गोल वाला होता है उस पर नीचे GEOMORPHOLOGY लिखा हुआ है। ठीक है, आप चेक करना, उसमें जो भी चैप्टर्स हमने पढ़े हैं वो सारे चैप्टर्स है। ठीक है, GEOMORPHOLOGY में जो भी चैप्टर्स हमने पढ़े हैं वो सारे गिवन है। ओके, तो ये हमारा क्लियर हो गया, नोट्स भी हमें मिल गए हैं और बाकी के जो हमने पहले पढ़े हुए चैप्टर्स हैं वो भी मिल चुके हैं। ठीक है, तो अब हम आराम से VULCANICITY पढ़ सकते हैं। ठीक है, और इसके साथ साथ एक और चीज़ है, GEOMORPHOLOGY के साथ साथ अगर cartography का नोट्स किसी को चाहिए होगा प्रैक्टिकल के लिए तो उसके भी नोट्स गिवन है। ठीक है, नोट्स और चैप्टर्स भी हम कवर करते जा रहे हैं, उसके भी वीडियोज़ हैं, तो आप प्लेलिस्ट जा कर के देखना एक बार, वहाँ पे cartography नाम से होगा प्लेलिस्ट, तो उसमें आपको cartography का भी मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या देखेंगे VULCANICITY में, वोल्केनो। वोल्केनो क्या होता है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं हम। ठीक है, A volcano is a place where gases, ashes or molten rock material, lava escape to the ground. Volcano क्या होता है, एक ऐसा प्लेस होता है, ठीक है, जहाँ पे गैसेस और जो एशेस होते हैं, मोल्टन रॉक मटेरियल्स, अंदर का जो मैग्मा होता है वो कहाँ आता है, वो ऊपर आता है, ग्राउंड के ऊपर आता है। ठीक है, ऐसे हमारा ग्राउंड है, ओके, इस तरह से अक्सर ये पहाड़ों के पास होता है, ऐसे ऊंचा जो उठा हुआ होता है, ऐसे नीचे से मैग्मा जो है ऊपर की तरफ जाता है एकदम इंडोजेनेटिक प्रेशर की वजह से और ऐसे फटता है। ठीक है, तो ये जो अंदर का मैग्मा होता है, मोल्टन रॉक्स होते हैं, वो सब क्या आते हैं, बाहर आ जाते हैं। ठीक है, इस तरह से होता है कुछ। ओके, तो ये हमारा क्या है, ये हमारा वोल्केनो होता है। ठीक है, तो हम इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं वोल्केनो को। ओके, अब देखो एक चीज़ और है, जो वोल्केनो है ना, बहुत सारे देशों में अलग-अलग नाम से इनकी पूजा होती है। ठीक है, ऐसा बोला जाता है कि जो वोल्केनो है, जो VULCANICITY है वो क्यों आ रही है, तो जो हमारे देवी देवता होते हैं ये उनका प्रकोप है। ठीक है, जिसकी वजह से ये वोल्केनो आता है, तो उसके नाम से हर देश में अपने अपने नाम से पूजा पूजा की जाती है। जैसे कि जापान में फ्यूजियामा, केन्या में किलिमांजारो और इंडिया में ज्वाला देवी। ठीक है, इस तरह के कुछ नाम है। तो ये हमारे हो गए। ओके, अब हमारे आगे क्या है, The whole और क्रैक, एक चीज़ और याद रखनी, ये दूसरा डेफिनेशन है हमारा वोल्केनो का, सेम वैसा ही है, हमें याद कर लेना है या फिर समझ लेना है, बस याद नहीं करना है, रट्टा मार वाली ज़िंदगी हमारी चली जा चुकी है। हमें क्या करना है, हमें समझ लेना है कि the hole और crack from which the burning material comes out of the interior of the earth is called volcano, ठीक है। एक ऐसा होल, एक ऐसा क्रैक, ठीक है, यहाँ पे एक छोटी सी बिंदी या फिर छोटा सा होल हो गया है या फिर क्रैक हुआ है थोड़ा सा, ठीक है, जहाँ से क्या होता है, जो अंदर के बर्निंग मटेरियल्स होते हैं हमारे अर्थ के burning materials interior of earth के, वो क्या करते हैं, ऊपर आते हैं, हमारे अर्थ पे आते हैं, ठीक है, ग्राउंड पे आते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं वोल्केनो, ठीक है। याद रखना है किस चीज़ को, जिस क्रैक से, जिस होल से, जिस प्लेस से हमारे अंदर के मटेरियल्स, इंटीरियर ऑफ अर्थ के मटेरियल्स बाहर आते हैं, उस होल को, उस क्रैक को, उस प्लेस को हम वोल्केनो कहते हैं, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे VULCANICITY, ठीक है। ये जो हमारा ज्वालामुखी फटने का जो क्रिया है वो क्या होता है। The term vulcanicity covers all those processes in which molten rock material और magma rises into the crust और is poured out on its surface there to solidify as a crystalline और सेमी क्रिस्टलाइन रॉक। अब देखो VULCANICITY क्या होती है, तो जो VULCANICITY है वो उन सारी चीज़ों को कवर करती है। कौन सारी चीज़ें? वो सारे प्रोसेसेस जिनकी वजह से हमारा मॉल्टन रॉक मटेरियल ऊपर आता है या फिर मैग्मा ऊपर आता है, ठीक है। जब ये मैग्मा ऊपर आ रहा होता है तो जो भी प्रोसेसेस हमारे होते हैं, ठीक है, वो सारे प्रोसेसेस वोल्केनोसिटी के अंदर में आते हैं, ठीक है। VULCANICITY उन सारे प्रोसेसेस को कवर करता है, ठीक है। ऊपर आते हैं क्रस्ट के ऊपर या फिर हमारे सरफेस के ऊपर, ठीक है, हमारे जो भी हमारा अर्थ है उसके ऊपर आते हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है, ये सॉलिडिफाई हो जाते हैं या तो क्रिस्टलाइन में या फिर सेमी क्रिस्टलाइन रॉक में, ठीक है। अब अंदर में बहुत ज़्यादा क्या होता है, ये मॉल्टन होता है, ये टेम्परेचर हाई होने की वजह से लिक्विड फॉर्म में होता है, ठीक है। तो ऊपर आने की वजह से क्या होता है, ऊपर में टेम्परेचर लो मिलता है तो वहाँ पे वो सॉलिडिफाई हो जाता है, सॉलिड में चेंज हो जाता है, ठीक है, रॉक्स में कन्वर्ट हो जाता है हमारे मैग्मा। अब ये जो हमारा डिफिनेशन है वो किसने दिया है, S W Wooldridge and R S Morgan ने 1959 में। हमारे जब क्वेश्चंस आते हैं तो हम आंसर्स इस तरह से लिखते हैं तो ज़्यादा बेटर होता है कि किन, मतलब कौन से ऐसे साइंटिस्ट थे या फिर जियोलॉजिस्ट थे जिनके अकॉर्डिंग ये हमारा है, ठीक है, मतलब ये हमारा जो डेफिनेशन है वो है, ठीक है। आगे हमारे पास क्या है, पीजी वोसेस्टर के अकॉर्डिंग वोल्केनिज्म क्या है, volcanism includes all phenomena connected with the movement of heated material from the interior और इंटीरियर टू और towards the surface of the earth, ठीक है। वोल्केनिज्म और VULCANICITY दोनों सेम चीज़ है। अब VULCANICITY ने वही सारे प्रोसेसेस को कवर किया है, ठीक है, उनका थोड़ा सा तरीका अलग है बताने का और ये जो है इनका थोड़ा सा तरीका अलग है, ठीक है। इसमें सारे फेनोमेना जो भी होते हैं हमारे वो सारे इंक्लूड्स होते हैं, जो किस चीज़ से कनेक्टेड होते हैं, तो जो हमारे हीटेड मटेरियल्स होते हैं इंटीरियर ऑफ अर्थ से लेकर के जो इंटीरियर ऑफ अर्थ में हमारे हीटेड मटेरियल्स हैं, मैग्मा वगैरह, वहाँ से लेकर के जो अर्थ तक ऊपर में सरफेस तक आने की जो दूरी है, ठीक है, इनमें जो भी प्रोसेस, जो भी फिनोमेना होते हैं वो सारे इंक्लूडेड होते हैं किसमें, वोल्केनिज्म में, ठीक है। ये किनका कहना था, पीजी वोसेस्टर 1948 में, ठीक है, इनके अकॉर्डिंग। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखो मैग्मा, मैग्मा हम चिल्ला रहे हैं, मैग्मा और लावा। अब मैग्मा और लावा होता क्या, दोनों में कोई डिफरेंस होता भी है या नहीं, ठीक है, तो ये आज हम जान लेते हैं। Magma is the molten rock material found beneath the solid rocks of the Earth's crust, which has a very high temperature and in which gases or other substances are also found. Magma क्या है? Molten rock material है जो हमारे अर्थ के क्रस्ट के नीचे पाया जाता है, ठीक है। ये क्या होता है? ये मॉल्टन होता है, ठीक है। हमारे सॉलिड जो रॉक्स होते हैं, अर्थ का क्रस्ट होता है, उसके नीचे पाया जाता है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर होता है इसका, in which gases and other substances are also found, जिसमें कि हमारे गैसेस मटेरियल्स और अदर सबस्टांसेस भी फाउंड होते हैं, ठीक है। मतलब मैग्मा किस चीज़ से बना हुआ है? Lava plus gases plus vapour, ठीक है। अब जब ये ऊपर आता है, मैग्मा निकल करके हमारे अर्थ से ऊपर आता है, तब क्या होता है, ये गैसेस एंड वेपर्स क्या होते हैं, ख़त्म हो जाते हैं और बचता क्या है, लावा। ओके, तो हम ये लिख सकते हैं कि when the magma comes to the surface of the earth, the gases and water vapor mixed in it come out, then it is called lava. जब मैग्मा हमारा ऊपर आता है सरफेस ऑफ अर्थ पे, तो जो गैसेस एंड वाटर वेपर होते हैं वो क्या होते हैं, वो मैग्मा से अलग हो जाते हैं, तो बचता क्या है, लावा बचता है, इसलिए हम उसे क्या कहते हैं, then it is called lava, ठीक है, तब ये लावा कहलाता है। समझ में आ गया सबको? अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा क्या है, आगे हमारे पास ज़्यादा कुछ नहीं है। अब हमें रीज़न पढ़ना है, किस चीज़ का रीज़न पढ़ना है, VULCANICITY का या फिर वोल्केनिक इरप्शन का रीज़न पढ़ना है। ये जो हमारा वोल्केनिक इरप्शन है, ज्वालामुखी फटने की जो क्रिया है, वो क्यों होती है, ठीक है। तो ये जो रीज़न है ना, वो किससे रिलेटेड है, related to the condition of the interior of the earth. Accurate information not available even today. देखो बात ऐसी है कि जो हमारा इंटीरियर ऑफ अर्थ है उसके कंडीशन से रिलेटेड है हमारा रीज़न। जो भी रीज़न है कि वोल्केनिक इरप्शन क्यों होता है वो किससे रिलेटेड है, हमारे इंटीरियर ऑफ अर्थ से रिलेटेड है, ठीक है। और आज भी हमें एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन नहीं मिलते हैं, आज भी अवेलेबल नहीं है, ठीक है। कुछ चीज़ों की वजह से, कुछ कुछ थोड़े बहुत जो हमें प्रूफ मिलते हैं उन सब की वजह से जो मॉडर्न साइंस है उसके बेसिस पे हम बहुत सारे रीजंस निकालते हैं, बट एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन हमें आज भी मिल नहीं पाते हैं, क्योंकि इंटीरियर ऑफ अर्थ में जाना, वहाँ की सारी चीज़ों को मतलब देखना, पता लगाना, वो बहुत ज़्यादा नामुमकिन काम है, ठीक है। इसलिए एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है। याद रहेगा सबको कि जो रीज़न है वो किससे रिलेटेड है, इंटीरियर ऑफ अर्थ से रिलेटेड है, ठीक है, उसके कंडीशन से रिलेटेड है कि क्या कंडीशन है वहाँ पे। अब पढ़ेंगे हम हाई टेम्परेचर। हाई टेम्परेचर किसका, इंटीरियर ऑफ अर्थ का, ठीक है।
ये पहला रीज़न है। पहला रीज़न क्या हमारा? हाई टेम्परेचर, वोल्केनिक इरप्शन का। हाई टेम्परेचर की वजह से वोल्केनिक इरप्शन होते हैं। हाई टेम्परेचर कहाँ पे होगा? इंटीरियर ऑफ अर्थ में। अर्थ के अंदर पे अगर हाई टेम्परेचर होगा तो वोल्केनिक इरप्शन होने की संभावना है और ये रीज़न है कि वोल्केनिक इरप्शन हो सकता है, ठीक है। High temperature is still found in the interior of the earth. आज तो हमारी धरती पहले से काफ़ी ज़्यादा, पहले बहुत ज़्यादा गर्म हुआ करती थी, अब तो धीरे धीरे कूल हो रही है, ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा कूल हो चुकी है। लेकिन इंटीरियर ऑफ अर्थ जो है, आज भी जो हमारी पृथ्वी है उसका आंतरिक भाग जो है वो अभी भी क्या है, बहुत ज़्यादा हॉट है, ठीक है, हाई टेम्परेचर है वहाँ पे। The rate of rise of temperature in the earth's womb is 1 degree Celsius per 32 metres of depth. पर 32 मीटर हम नीचे जाएंगे तो एक एक डिग्री जो है बढ़ता जाएगा टेम्परेचर, ठीक है, एक एक डिग्री बढ़ता जाता है 30 मीटर्स, 32 मीटर्स डेप्थ पे, ठीक है। Apart from this, the radioactive substances found there keep on increasing the temperature further by fission. अब एक चीज़ और होती है कि वहाँ पे एक तो प्रेशर पहले से ही ज़्यादा होता है, टेम्परेचर हाई होता है, वहाँ पे जो हमारे सब्सटेंसेस पाए जाते हैं, रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स पाए जाते हैं, वो सब उनमें फिजन होते रहता है, वो टूटते रहते हैं, तो जो वहाँ पे टेम्परेचर होता है वो और क्या होता है, वो और हाई होते रहता है, ठीक है। Although the rocks in the earth's core must be in a molten state due to the high temperature, but due to the heavy weight of the upper layer, the rocks do not melt completely. देखो एक चीज़ और होती है कि जो हमारा अर्थ कोर है वहाँ पे टेम्परेचर तो बहुत ज़्यादा हाई होता है और मॉल्टन स्टेट में रॉक्स पाए भी जाते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा जो है हैवी वेट की वजह से, हैवी प्रेशर की वजह से ऊपर से जो प्रेशर पड़ता है उसकी वजह से क्या होता है, जो रॉक्स होते हैं वो कम्प्लीटली मेल्ट नहीं हो पाते हैं, ठीक है। कुछ कुछ रॉक्स ऐसे होते हैं जो मेल्ट होने से बच जाते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो मोल्टन स्टेट में आ जाते हैं, ठीक है। ये हमें याद रखना है कि हैवी वेट की वजह से, हैवी प्रेशर की वजह से अपर लेयर की क्या करते हैं, रॉक्स हमारे कम्प्लीटली मेल्ट नहीं करते हैं, ठीक है। आगे देखो हमारे पास क्या है, the molten rocks magma move upward along with the water vapour when the upper pressure decreases due to any reason. अब जो अपर प्रेशर जो हमारा क्या था, ये हैवी था, हाई था यहाँ पे, ठीक है, तो उसकी वजह से मॉल्टन स्टेट उतना नहीं हो पा रहा था। कुछ कुछ ऐसे रॉक्स थे जो सॉलिडिफाई ही थे, ठीक है। लेकिन क्या होता है, जैसे ही जैसे ही हमारा जो अपर लेयर होता है वहाँ का जो प्रेशर होता है वो डिक्रीज करता है, कम होता है, वैसे ही क्या करता है, जो मॉल्टन रॉक्स हमारे वो ऊपर आने लगते हैं, ठीक है, किस चीज़ के साथ, वाटर वेपर के साथ, गैसेस के साथ, ओके। तो जब ऊपर आएंगे तो वोल्केनिक इरप्शन होगा, सिंपल है। अगर ऊपर ये आ रहे मोल्टन रॉक्स तो हमारा क्या होगा, वोल्केनिक इरप्शन होगा, ठीक है। यहीं से हमारा लास्ट आ जाता है कि ये वोल्केनिक इरप्शन होगा, ठीक है।
आगे हमारे पास क्या है, आगे हमारे पास है generation of gases and water vapour. Whenever ocean water और ground water goes deep into the ground through faults और cracks, it turns into water vapour due to high temperature. अब हमारा जो ओशन वाटर है या फिर जो ग्राउंड वाटर है, ठीक है, अगर वो किसी भी क्रैक की वजह से, किसी फॉल्ट की वजह से हमारे पृथ्वी के अंदर चला जाता है, तो अगर पानी अंदर जाएगा और नीचे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई है तो वहाँ पे क्या होगा, वो गर्म हो जाएगा और गर्म की वजह से क्या होगा, वो गैस में कन्वर्ट होगा, ठीक है। अब आगे क्या हमारे पास, 75 to ninety ninety percent of gases substance remain in water vapour, ठीक है। जो गैसेस सबस्टांस होते हैं वो वाटर वेपर में ही रहते हैं, seventy two seventy-five to 90%. This water vapor heats up to 135 degree Celsius under the influence of pressure and brings a very explosive condition. अब ये जो वाटर वेपर है जो अंदर बना हमारा पानी के नीचे जाने की वजह से, वो बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है, ठीक है। एंड 135 डिग्री सेल्सियस तक प्रेशर आने की वजह से जब बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, तब ये क्या करता है, बहुत ज़्यादा एक्सप्लोसिव कंडीशन लाता है और बहुत भयानक विस्फोट होता है, वोल्केनिक इरप्शन होता है, ठीक है। दो कंडीशन हो गया, पहला क्या था, हाई टेम्परेचर, दूसरा क्या है, generation of gases and water vapour, ठीक है, गैसेस और वाटर वेपर के जनरेशन की वजह से दूसरा हो गया हमारा रीज़न। तीसरा रीज़न क्या है, इम्बैलेंस। देखो इम्बैलेंस की वजह से भी होता है। Regional imbalance arises due to geomorphic processes on the surface. कुछ कुछ जियोमॉर्फिक प्रोसेस हमारे होते रहते हैं सरफेस पे, उसकी वजह से क्या होता है, इम्बैलेंस होता है। हमने पढ़ा था इम्बैलेंस होता है और उसको बैलेंस करने के लिए भी नीचे से जो है प्रेशर लगते रहता है, जो मैग्मा है वो ऊपर आता है बैलेंस करने के लिए, ठीक है। It affects the geological system. अब जो रीजनल इम्बैलेंस है वो और क्या करेगा, तो हमारा जो जियोलॉजिकल सिस्टम है उसको भी इम्बैलेंस करेगा, उसको अफेक्ट करेगा, ठीक है। Due to geological imbalance rock movements, earthquakes, folds, faults etcetera occur. अब ये जो जियोलॉजिकल इम्बैलेंस होता है ना, इसकी वजह से ही क्या होता है, हमारे जो रॉक्स हैं इधर उधर मूव करते हैं, अर्थक्वेक्स आते हैं, फोल्ड्स होते हैं, फॉल्स क्रिएट होते हैं, ठीक है। समझ में आ गया सबको। Magma flows in the ground to establish equilibrium. अब जो मैग्मा है वो क्या करता है, वो ऊपर की तरफ आता है, ठीक है, ग्राउंड पे आता है इक्विलिब्रियम लाने के लिए, ठीक है। In this way structural changes take place in the geologic regions and volcanic activities active, ठीक है। अब क्या होता है, बहुत सारा स्ट्रक्चरल चेंज आता है जिसकी वजह से वोल्केनिक एक्टिविटी है वो भी एक्टिव हो जाता है, ठीक है। आगे हमारे पास क्या है, डिक्रीज इन प्रेशर। हमने तीसरा भी पढ़ लिया इम्बैलेंस की वजह से, अब चौथा क्या है, प्रेशर डिक्रीज होने की वजह से। The pressure of substances increases continuously on moving towards the centre of the earth. जैसे जैसे आप नीचे जाओगे, सेंटर की तरफ जाओगे अर्थ के, वैसे वैसे जो प्रेशर सबस्टांसेस के वो इंक्रीज करते जाएंगे, ठीक है। टेम्परेचर हाई होते जाएगा, प्रेशर हाई होते जाएगा।
Due to the enormous pressure of the upper layers in the earth's core, the rock remain in a solid state even when there is a high temperature. ठीक है, आगे क्या होता है कि बहुत ज़्यादा प्रेशर होने की वजह से अपर लेयर की, ठीक है, जो हमारे रॉक्स होते हैं वो सॉलिड रहते हैं। ठीक है, हाई टेम्परेचर होता तो है लेकिन फिर भी हमारे जो सॉलिड, जो हमारे रॉक्स होते हैं वो सॉलिड में ही रह जाते हैं, कुछ कुछ कन्वर्ट होते हैं मैग्मा में, मॉल्टन मटेरियल में, और कुछ कुछ सॉलिड ही रह जाते हैं। ठीक है, इनॉर्मस प्रेशर की वजह से। और ये इनॉर्मस प्रेशर किसका होता है, अपर लेयर का होता है क्रस्ट कोर में। ठीक है, जो हमारा अर्थ का कोर है उस पर जो हमारा अपर लेयर का प्रेशर होता है, इनॉर्मस प्रेशर लगता है, उसकी वजह से हमारे सॉलिड में रह जाते हैं कुछ rocks. Whenever the upper pressure decreases due to geologic movements, the lower rocks start melting. अब क्या होता है कि जैसे ही ऊपर का जो प्रेशर है, जो अर्थ का प्रेशर है ऊपर से, वो घटता है, वैसे ही अब घटेगा कब, ड्यू टू जियोलॉजिक मूवमेंट्स, कुछ मूवमेंट्स हुए अर्थ में, इधर उधर जो हमारे प्लेट्स है वो स्लाइड्स किए, तो प्रेशर क्या हो गया, घट गया। अब जैसे ही घटेगा तो जो हमारे अंदर के मैग्मा है वो ढूंढते हैं वीकर पॉइंट। अब जैसे ही उनको वीकर पॉइंट मिलेगा, ठीक है, पहले तो जो लोअर रॉक्स होंगे जो सॉलिड में रहेंगे वो मेल्ट हो जाएंगे, और जैसे ही इनको कोई भी वीकर लेयर दिखेगा, वीकर पॉइंट मिलेगा, ये वहाँ से विस्फोट हो जाते हैं, वहाँ से निकल जाते हैं। ठीक है, due to this their volume increases and the magma tries to exit through weaker layer. ठीक है, समझ में आ गया सबको कि प्रेशर डिक्रीज होने की वजह से भी क्या करते हैं, ये बहुत ज़्यादा होते हैं। ठीक है, आगे हमारे पास है प्लेट टेक्टोनिक्स। अब देखो प्लेट टेक्टोनिक्स की वजह से भी वोल्केनिक इरप्शन होता है, ये भी रीज़न है, पांचवा reason. According to the plate tectonic theory the lithosphere is made up to up of hard and rigid plates. अब प्लेट टेक्टोनिक की अकॉर्डिंग हमें ये तो पता है कि लिथोस्फीयर रिगिड प्लेट्स बना हुआ है, हार्ड प्लेट्स बना हुआ है। ठीक है, which have volcanic activities near their divergent and convergent. और अब इसका जो वोल्केनिक एक्टिविटी है, वोल्केनिक इरप्शन है, वो कहाँ पे होगा, या तो डाइवर्जेंट के पास होगा या फिर कन्वर्जेंट, मतलब या तो प्लेट्स जहाँ पे जुड़ रही है वहाँ पे होगा या फिर जहाँ से खिसक रही है वहाँ पे होगा। ठीक है, वोल्केनिक इरप्शन, यही दो है। When two plates move towards each other the pressure on the edges increases. ठीक है, जैसे ही दो प्लेट्स एक दूसरे की तरफ बढ़ते हैं तो उनके किनारे पे क्या होता है, प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। ठीक है, as a result some part goes down into the mantle और सबस्ट्रेटम which start melting. तो अब एक तरफ बढ़ेंगे तो इनके एजेस पे प्रेशर जो है ज़्यादा हो जाएगा, एक तरफ बढ़ेंगे तो एक ऊपर चढ़ेगा एक नीचे चढ़ेगा, ऐसा ही होगा, नहीं तो फिर ऐसे कहाँ जाएंगे। तो जब एक नीचे जाता है तो जो हमारा क्रस्ट है, जो, जो हमारा पार्ट है अर्थ का, जो प्लेट है, वो नीचे की तरफ जब जाता है तो मेंटल में जाता है, सबस्ट्रेटम में जाता है, और यहाँ पे क्या होता है, ये पिघलने लगता है। हमने पिछले वाले वीडियो में देखा था, जो हमारा कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी था उसमें हमने पढ़ा था कि ये नीचे की तरफ जाता है और ये पिघलते रहता है। ठीक है, और इधर साइड में वोल्केनिक इरप्शन होता है। ठीक है, तो हमारा किलोमीटर लिखा हुआ है कि कितने किलोमीटर दूरी पे होता है। ठीक है, it takes the form of magma and comes to the earth after finding a way out. अब क्या होता है, जब ये नीचे की ओर जाएंगे तो ये पिघलने लगेंगे, नीचे की तरफ जाएंगे, मैग्मा में कन्वर्ट होंगे, और जब मैग्मा में कन्वर्ट होंगे और इन्हें प्रेशर ज़्यादा मिलेगा तो ये ऊपर आने के लिए जगह ढूंढेगी, कोई भी वीकर पॉइंट मिले और यहाँ से ये विस्फोट हो जाए। ठीक है, Usually active 200 to 250 kilometre away from the substratum zone. अब ये सबस्ट्रेटम जोन हो गया हमारा, जहाँ पे मेल्ट हो रहा है, जहाँ पे ये हमारा प्लेट नीचे की तरफ जा रहा है और एक ऊपर की तरफ, तो जहाँ पे नीचे वाला होगा, ये नीचे वाला जहाँ पे पिघल रहा है वो सब सबडक्शन जोन है हमारा। अभी सबडक्शन जोन से 200 या 250 किलोमीटर की दूरी पे हमारे जो है वोल्केनिक इरप्शन होते हैं, ठीक है। समझ में आ गया, प्लेट टेक्टोनिक की वजह से है ये। पांचों रीज़न हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, इतना काफ़ी है हमारे लिए वोल्केनिक इरप्शन के लिए। अब उसके बाद देखो हम क्या पढ़ने वाले हैं। इसके बाद है हमारे पास volcanoes are divided into three types on the basis of periodicity of eruption. अब देखो पीरियोडिसिटी ऑफ इरप्शन के बेसिस पे तीन पार्ट में हमारे वोल्केनोज डिवाइडेड हैं, एक्टिव वोल्केनो, डोरमेंट वोल्केनो और एक्सटिंक्ट, ठीक है। एक्टिव वोल्केनो के बारे में हम पढ़ेंगे सबसे पहले। Active volcanoes are those which constantly eject volcanic lavas, gases, ashes and fragmental materials. Etna and Stromboli of the Mediterranean Sea are the most significant examples of this category. बहुत ईजी है। अब इसमें ईजी क्या है, एक्टिव कहने का मतलब ये कि वो हर वक्त एक्टिव रहते हैं, ठीक है। जैसे उनको कोई भी विगर पॉइंट मिला, बस फटाक से वो क्या करते हैं, इजेक्ट कर जाते हैं, वोल्केनिक लावाज ऊपर आ जाते हैं, गैसेस, एशेस, बहुत सारी चीज़ें ऊपर की तरफ आ जाती हैं, ठीक है। वो हमेशा एक्टिव रहते हैं, ये चीज़ याद रखना है। दो एग्जाम्पल्स हमारे पास, इटना और Stromboli of the Mediterranean Sea. ये सिग्निफिकेंट एग्जाम्पल, इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है एक्टिव वोल्केनो को, याद रखना हमें, इससे हमें मार्क्स काफ़ी अच्छे खासे मिल सकते हैं। डोरमेंट वोल्केनो, डोरमेंट वोल्केनो क्या है? Are those which become quiet after their eruption for some time and there are no indication for future eruption, but suddenly they erupt very violently and cause enormous damage to human health and wealth. भाई देखो बहुत मुसीबत वाला ये डोरमेंट वोल्केनो। अगर एक बार इरप्ट हुआ उसके कुछ टाइम के लिए, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, एक साल तो छोड़ ही दो, दो साल, पाँच साल, दस साल के लिए वो क्या होता है, वो पूरी तरह से मतलब चुप हो जाता है, ठीक है, कोई इंडिकेशन नहीं होता, वो क्वाइट हो जाता है, मतलब ऐसा कोई इंडिकेशन ही नहीं होता कि ये इरप्ट होगा, ठीक है। लेकिन सडनली क्या होता है, वो इरप्ट हो जाता है और सडनली इरप्ट होने की वजह से बहुत ज़्यादा डैमेज होता है ह्यूमन हेल्थ एंड वेल्थ दोनों का। अब क्यों होता है? क्योंकि भाई देखो काफ़ी टाइम पहले, मतलब सालों पहले, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल पहले क्या हुआ था, यहाँ पे इरप्शन हुआ था। अब दस साल पचास साल पहले अगर इरप्शन हुआ था तो पचास साल के बाद यहाँ पे तो आसपास बस्तियाँ बस ही जाएंगी। अब यहाँ पे कोई गांव बस गया है, कोई जगह बस गई है, ठीक है, मतलब कुछ लोग रह रहे हैं यहाँ पे, तो अचानक से अगर ये पचास साल के बाद ये वोल्केनिक इरप्शन होगा तो इनका क्या होगा, ये तुरंत से भाग तो नहीं सकते हैं ना, तो क्या होता है, इनॉर्मस डैमेज हो जाता है ह्यूमन हेल्थ एंड वेल्थ दोनों का। विसुवियस वोल्केनो इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। पहली बार ये सेवेंटी नाइन एडी में इरप्ट हुआ था, याद रखना हमें सेवेंटी नाइन। उसके बाद दूसरी बार कब, एटीन हंड्रेड थी, देख रहे हो आप, कितना ज़्यादा डिफरेंस है। 1803 के बाद 72, बताओ 1872, उसके बाद 1906 में, 1927, 1943 और 1943 के बाद अभी तक इरप्ट ही नहीं हुआ है। ये चीज़ भी आपको याद रखना पड़ेगा। तो अभी इरप्ट नहीं हुआ है 1943 के बाद, अभी कहाँ 2022 आ गया, तो अभी सबको ऐसा लगा कि हाँ अभी क्वाइट है तो उसके आसपास बस्तियाँ बस सकती हैं, लेकिन वो कब सडनली इरप्ट हो जाएगा और हमारे ह्यूमन एंड वेल्थ, जो ह्यूमन हेल्थ है, वेल्थ है, वो सब कुछ डैमेज हो जाएगा, ठीक है, इनोमस डैमेज होगा, बहुत ज़्यादा ये डिस्ट्रक्टिव है, ठीक है। तो विसुवियस वोल्केनो का हमें याद रखना है और ये कभी इरप्ट हुआ था और कितनी बार हुआ था ये भी याद रखें तो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। तो हमारा पहला एक्टिव वोल्केनो का हमने याद कर लिया इटना और स्ट्रॉम्बोली, जो कि मेडिटेरेनियन, मेडिटेरेनियन सी के हैं, ठीक है। और विसुवियस वोल्केनो किस चीज़ का है, डोमेंट का, ठीक है, जो कि एक बार क्वाइट हो जाते हैं एक बार इरप्ट होने के बाद और काफ़ी सालों के बाद फिर से दोबारा सडनली इरप्ट होते हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। एक्सटिंक्ट वोल्केनो कहने का मतलब ये कि वो एकदम शांत हो जाते हैं, दोबारा आने की कोई संभावना ही नहीं है कि वहाँ पे इरप्शन होगा। Are considered extinct when there are no indication, कोई इंडिकेशन ही नहीं है फ्यूचर इरप्शन के लिए, ठीक है। The crater is filled up with water and lakes are formed. जो क्रेटर्स होते हैं जहाँ पे इरप्शन होता है वाटर से भर जाते हैं, लेक्स की तरह बन जाते हैं। लेकिन एक चीज़ पॉइंट करने की बात है भाई, देखो नोट करने के लिए यहाँ पे दिया हुआ है कि ये तो भाई क्लियर हो जा रहा है कि कोई इंडिकेशन नहीं है फ्यूचर इरप्शन का, लेकिन हम इसे परमानेंटली नहीं कर सकते हैं declare that no volcano can be declare permanently dead as no one knows what is happening below the ground surface. हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोल सकते हैं कि अब वहाँ पे लेक्स बन गए हैं, वाटर बन गए हैं तो वहाँ पे वोल्केनो इरप्ट नहीं होगा, एक्सटेंट हो चुका है। हम ऐसा मान सकते हैं कि हाँ काफ़ी टाइम हो गया, लंबा टाइम हो गया, तो अब एक्सटेंट हो गया ये वोल्केनो। लेकिन अंदर पे जहाँ पे इरप्शन हुआ था वहाँ पे अंदर में इंटीरियर ऑफ अर्थ में क्या प्रोसेस चल रही है, क्या हो रहा है, ये कोई नहीं जानता है, ठीक है। तो कुछ भी हो सकता है भाई। ये एक्सटिंक्ट वाले की बात हो रही है कि हो सकता है ऐसा कि कुछ और हो रहा हो अंदर में, ठीक है, हमें पता ना हो, तो हम उसे परमानेंटली मतलब यहाँ पे डिक्लेयर करना भी मुश्किल हो जाता है थोड़ा। Has not erupted in the past ten thousand years. अब देखो यहाँ पे एक पॉइंट करने की बात है, टेन थाउजेंड ईयर्स पहले अगर कोई इरप्शन हुआ और टेन थाउजेंड के बाद मतलब कोई भी इरप्शन हुआ ही नहीं हो, तो टेन थाउजेंड के बाद उसे क्या कर दिया जाता है, एक्सटिंक्ट वोल्केनो घोषित कर दिया जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल देखो है माउंट केन्या ईस्टर्न अफ्रीका का जो है, माउंट पोपा म्यांमार का, और माउंट किलिमंजारो तान-, तांजानिया का, ठीक है। किलिमंजारो का ही शायद एक पार्ट है, इसके तीन पार्ट्स हैं, ठीक है। तो उसमें जो टॉप वाला पार्ट है वो एक्सटिंक्ट नहीं है, ठीक है, वहाँ पे वोल्केनिक इरप्शन होते हैं, बाकी दो पार्ट्स हैं वो शायद एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, ठीक है। ऐसा कुछ देखा था मैंने, अच्छे से याद नहीं है, लेकिन माउंट किलिमंजारो का ही था, ओके।
अब हम पढ़ेंगे on the basis of nature and intensity, ठीक है। नेचर क्या है, वोल्केनिक इरप्शन जो हो रहा है तो वहाँ पे जो है वो नेचर क्या है, किस तरह का हो सकता है, इंटेंसिटी तीव्रता क्या है, ठीक है। उसके बेसिस पे हमारा जो इरप्शन है वोल्केनो का उसको टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है। पहला तो है सेंट्रल इरप्शन टाइप और एक्सप्लोसिव, जो कि बहुत ज़्यादा तेज़ी से होता है और बहुत ज़्यादा जिसकी वजह से हमें नुकसान पहुंचता है, हमारे लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस होता है, ठीक है। दूसरा क्या है, फिजर इरप्शन टाइप और quiet eruption type. Quiet eruption type ही कहने का मतलब समझ में आ रहा है हमें कि बहुत धीरे होता होगा, मतलब बहुत शांति से होता होगा, जिससे उतना ज़्यादा मतलब हमें नुकसान की संभावना नहीं है, ठीक है। तो सेंट्रल का तो हम पढ़ने वाले हैं भाई बहुत सारा, लेकिन फीजर इरप्शन का यहीं पे देख लेते हैं। Occur along a long fracture, fault और फीजर, ठीक है। ये फ्रैक्चर्स, फॉल्ट्स वगैरह इसे क्रिएट होते हैं इस इरप्शन की वजह से, और ज़्यादा नुकसान उतना नहीं पहुंचता। और जो फॉल्ट्स क्रिएट होते हैं, फ्रैक्चर्स क्रिएट होते हैं, वहाँ से मैग्मा क्या होता है, बाहर आता है, ठीक है। तो बस यही है फ्रेजर और या फिर क्वाइट इरप्शन टाइप में। यहाँ पे कोई विस्फोट नहीं होता है जिससे कि बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचे, ये सड-, मतलब क्वाइट होता है, ये आराम से आता है और इसकी वजह से हमें उतना नुकसान नहीं पहुँचता है, विस्फोट नहीं होता है कोई, ठीक है। फ्रैक्चर्स फॉल्स की मदद से ये ऊपर आते हैं। आगे हमारे पास क्या है, सेंट्रल इरप्शन टाइप। होता क्या है ये तो देख लो, फ्रैक्चर, फॉल्स और फिजर्स जो आ रहे हैं उसके आसपास जो अकर कर रहे हैं वो तो हमारे हो गए क्वाइट इरप्शन टाइप या फिजर। सेंट्रल इरप्शन टाइप क्या होता है, सडनली जो हो गया जिससे बहुत ज़्यादा हमें परेशानी होती है, डिजास्टर्स जो होता है वही हो गया सेंट्रल इरप्शन टाइप, एक्सप्लोसिव बोल सकते हैं इसको, वहाँ पे लिखा हुआ है। Occur through a central pipe and a small opening of breaking and blowing of crustal surface due to violent and gases accumulated deep within the earth. Central pipe, ठीक है, ऐसा हमारा अगर बनाया हुआ है तो ये सेंट्रल पाइप हो गया भाई, यहाँ पे कोई छोटा सा भी होल हो जाए ना, ठीक है, स्मॉल ओपनिंग भी हो जाए, ब्रेक भी हो जाए, तो यहाँ से बहुत अच्छे से ये जो वोल्केनो है एकदम ऊपर तक जाएगा, ठीक है, और जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा हमें नुकसान पहुँचेगा, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस होगा, ठीक है, due to violent and gases accumulated deep within the earth, ठीक है। आगे हमारे पास क्या है, the eruption is so rapid, बहुत तेज़ी से इरप्शन होता है इसमें, एक्सप्लोजिव इसीलिए कहा गया है, और वायलेंट होता है। That huge quantity of volcanic materials consisting of lavas, volcanic dust and ashes, fragmental materials etcetera are ejected up to thousand metres in the sky. ये एक चीज़ ये और याद रखनी है कि जो भी हमारे वोल्केनिक मटेरियल्स होते हैं जैसे कि lavas, volcanic dust, ashes, fragmental materials, ये सब आते तो हैं हमारे इंटीरियर ऑफ अर्थ से, लेकिन ये अर्थ का अगर हमारा सरफेस है यहाँ पे ऐसे इरप्ट हुए हैं तो थाउजेंड्स ऑफ ऊपर तक ये जाते हैं, ठीक है, मतलब इनसे नुकसान बहुत भारी भरकम हो जाना है, ठीक है, किससे, एक्सप्लोसिव इरप्शन टाइप से या फिर सेंट्रल इरप्शन टाइप से, ओके।
बहुत डिस्ट्रक्टिव होते हैं और are disastrous natural hazards. Okay, further divided into five types. अब इस सेंट्रल को एक्सप्लोजिव वाले को फाइव टाइप्स में डिवाइड किया गया है, ठीक है। पहला में हवाईयन टाइप ऑफ वोल्केनोज, ये क्या होता है? Such volcanoes erupt quietly due to less viscous lavas and non violent nature of gases, ठीक है। ये थोड़ा सा नॉन वायलेंट टाइप का होता है, ओके। और सच वोल्केनोज इरप्ट क्वाइटली, थोड़ा सा क्वाइटली होता है, ठीक है, मतलब ये उतना ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाता है। Common occurrence on Hawaii island, Hawaii island पे कॉमन ऑकरेंस है, इसकी वजह से इसका हवाईयन टाइप नाम रखा गया है, ठीक है। बाकी सबसे ये तो थोड़ा लग रहा है कि हाँ आसानी होगा, मतलब उतना नुकसान नहीं करेगा, लेकिन कभी-कभी ये भी नुकसान कर देता है। आगे हमारे पास क्या है? स्ट्रोम्बोलियन टाइप ऑफ वोल्केनोज। अब देखो कभी-कभी नुकसान क्यों कर देता है, क्योंकि हमें नहीं पता कि इंटीरियर ऑफ अर्थ में क्या हो रहा है, सडनली कब क्या हो जाए हमें नहीं पता होता, ठीक है, इसकी वजह से यहाँ पे मैं बोल रही थी। स्ट्रोम्बोलियन टाइप ऑफ वोल्केनोज, ये क्या है? Such volcanoes named after Stromboli volcano of Lipari island in the Mediterranean Sea. Mediterranean Sea में जो लिपेरी आइलैंड है उसके नाम पे ये पड़ा है, ठीक है। स्ट्रोम्बोली वोल्केनो वहाँ पे जो है, ठीक है, लिपारी आइलैंड में जो स्ट्रोम्बोली वोल्केनो है उसके नाम पे ये स्ट्रोम्बोलियन टाइप वोल्केनोज नाम पड़ा। Okay, erupt with moderate intensity, moderate intensity मतलब हाई इंटेंसिटी नहीं है, यहाँ पे मॉडरेट है, ठीक है। ये तो क्वाइट था और ये क्या है, ये मॉडरेट है। Beside lava, other volcanic materials like pumice, scorias, bombs, etc. are also ejected up to greater in the sky. लेकिन इससे भी क्या होता है, ऊपर तक स्काई में बहुत ऊपर तक जाता है, ठीक है, जब ये इजेक्ट होता है। इसके साथ जो, जो प्यूमाइस होते हैं, स्कोरिया होते हैं, देखो प्यूमाइस स्कोरिया क्या होते हैं, एक टाइप ऑफ स्टोन्स होते हैं, ठीक है, जो कि मैग्मा से बनते हैं। ऊपर आने के बाद जब सॉलिडिफाई होता है तो छोटे छोटे टुकड़े में ये बनते हैं, ठीक है, तो ये सब भी आते हैं। This volcanic materials again fall down in the volcanic craters, और अगेन दोबारा ये किस चीज़ में गिरते हैं जाकर के, वोल्केनिक क्रेटर्स में, ठीक है, ऊपर तक जाएंगे और वापस जाकर के जो क्रेटर बना हुआ रहेगा वोल्केनिक क्रेटर, उसी में वापस आकर के गिरते हैं, ठीक है। आगे हमारे पास क्या है, स्ट्रोम्बोलियन भी अब हमारा कंप्लीट हो चुका है, ओके। आगे हमारे पास होगा तीसरा, जिसका नाम है Vulcanian type of volcanoes. Vulcanian type of volcanoes क्या है? This named after volcano of Lipari island in the Mediterranean Sea. ये भी लैपेरी के नाम पे ही पड़ा है, ठीक है, जो कि मेडिटेरेनियन सी में है, लैपेरी आइलैंड के नाम पे, ठीक है, लैपेरी आइलैंड के नाम पे नहीं, यहाँ पे जो वोल्केनो है उसके नाम पे, ठीक है। Such volcanoes erupt with great force and intensity. याद रखना है कि जो वोल्केनियन टाइप ऑफ वोल्केनोज है बहुत ही ज़्यादा फोर्स और इंटेंसिटी के साथ अकर करते हैं, ठीक है, इरप्ट करते हैं। The lavas are so viscous and pasty that these are quickly solidify and harden. ये क्या होता है, विस्कोस होता है और पास्टी होता है, मतलब ना थोड़ा जो होता है जैसे कि ना एकदम लिक्विड कम्प्लीटली लिक्विड नहीं होता है, ठीक है, तो वो जल्दी से ज़्यादा लिक्विड नहीं होते हैं तो क्या हो जाता है, सॉलिडिफाई हो जाते हैं जल्दी से, ठीक है। आगे हमारे पास क्या है, The violent gases break and shatter the lava crust into angular fragments and appear in the sky as ash-laden volcanic clouds of the dark and often black color assuming a cauliflower shape. होता क्या है कि जो गैसेस ब्रेक होते हैं, ठीक है, जो लावाज आते हैं ऊपर में, वो क्या करते हैं, वो एंगुलर फ्रैगमेंट्स बनाते हैं और स्काई में इस तरह से अपीयर होते हैं, पूरा एकदम डस्ट डस्ट दिखाई देता है, डार्क दिखाई देता है और कॉलीफ्लावर का शेप लेते हैं ये वोल्केनिक टाइप ऑफ वोल्केनो, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास Plinian type of volcanoes. These are named after Pelee volcano of Martinique island in the Caribbean Sea. ये देखो दूसरा है, ये किसके नाम पे पड़ा है, पीली वोल्केनो के नाम पे पड़ा है, जो कि मार्टिनिक आइलैंड पे है, कहाँ, कैरेबियन सी में। मोस्ट वायलेंट एंड एक्सप्लोसिव, ये बहुत ज़्यादा एक्सप्लोसिव और वायलेंट होता है। इसका जो एक्सप्लोसिव इरप्शन हुआ था वो क्राकाटोआ में पड़ा था, हुआ था, ठीक है, 1883 में। इसमें देखो ये लोकेटेड कहाँ है, in Krakatoa island located in Sunda Strait and between Java and Sumatra. Sumatra और जावा के बीच में जो सुंडा स्ट्रेट है वहाँ पे लोकेटेड है क्राकाटोआ आइलैंड, और यहाँ पे क्राकाटोआ वोल्केनो इरप्ट हुआ था। बहुत ज़्यादा एक्सप्लोसिव इरप्शन हुआ था 1883 में। लगभग 36,000 लोग जो थे वो मारे गए थे इससे। 36,000 आप देख सकते हो कितना ज़्यादा डेंजरस होगा। एक और इरप्शन है कब का, 8 मई 1902, 1883 के बाद एक और इरप्शन हुआ 1902 में, जिससे कि पूरा का पूरा टाउन डिस्ट्रॉय हो गया, ठीक है। माउंट पेले इरप्शन जब हुआ तो आसपास में जो भी टाउन्स बसे हुए थे, इनहेबिटेंट्स लगभग 28,000 थे, वो सारे के सारे मारे गए, ओके, पूरा का पूरा टाउन डिस्ट्रॉय हो गया। आगे हमारे पास है Vesuvius type of volcanoes. These are more or less similar to Vulcanian and Strombolian type of volcanoes. The difference lies only in the intensity of expulsion of the lavas and gases. जो डिफरेंस है वो किस चीज़ पे लाई करता है, तो जो इंटेंसिटी है लावाज और गैसेस के निकलने का, उनके एक्सपल्सन का, उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। The most destructive type of eruption is called the Plinian type because the fact that such type of eruption was first observed by Pliny in 79 AD. अब देखो इसका नाम बोला गया है क्या, प्लिनियन टाइप। क्यों विसुवियस टाइप को क्या बोला गया, प्लिनियन टाइप, क्योंकि पहली बार प्लिनी ने इन्हें इसे ऑब्जर्व किया था ऐसे वोल्केनो को, कब, 79 एडी में, इसीलिए इन्हीं के नाम पे पड़ गया प्लिनियन टाइप, ठीक है। तो गाइज ये हमारा अभी कंप्लीट हो चुका है वोल्केनो का जो टाइप था, ठीक है, नेचर और इंटेंसिटी पे बेस्ड, तो ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। आगे हम पढ़ेंगे जो भी हमारे मटेरियल्स पढ़ने हैं हमें, जो भी हमें शेप वगैरह पढ़ना है कि वोल्केनो की वजह से कौन-कौन से शेप हमारे बन जाते हैं, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में हमारा पूरा का पूरा ये चैप्टर कवर हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा पूरा का पूरा, और अगर नहीं आया होगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि कहाँ पे क्या प्रॉब्लम रह गई है, कौन सी चीज़ें समझ में नहीं आई है, ठीक है। और अगर अच्छी लगेगी, समझ में आएगी, तो please don't forget to like, comment, share and subscribe, ठीक है। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।